होंडा सेविक का करेंट मॉडल यहीं 10th जेनरेशन सेविक यह 2015 के एंड में इंटर्ड्यूस की गई थी अब नॉर्मली होंडा 4 सालों के अंदर अपने डिजाइन को रिफ्रेश करता है लेकर गुड डिज यह है कि इस मरतबा होंडा सेविक ने अपने 10th जेनरेशन मॉडल के अंदर ही एक मिट साइकल रिफ्रेश लेकर आया है जो के 2019 में पाकसान के अंदर लाँज होगी तो जी होंडा सेविक 10 जेनरेशन के तमाम न्यू फीचर्स और न्यू अपग्रेड जो के 2019 में आने वाला है तो आज वीडियो को देखने से पहले ही लाइक कर दें और आप वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो होंडा सेविक के फैंस को कैसे पता चलेगा कि 2019 के अंदर ये नई चेंजेज आने वाले हैं जी हो दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा होंडा सेविक का 10 जेनरेशन मॉडल 2015 के एंड में आया था अब नौर्मली पाकिस्तान के अंदर जितने भी कार मैनेफेक्टरर्स हैं ये चार से पांच साल के साइकल के अंदर अपने मॉडल को बिलकुल नियू लेकर आते हैं रिफरेश मॉडल लेकर आते हैं लेकिन इस मरतम होंडा सेविक ने किये हैं काफी जादा चेंजिस अपने एक 10 जेनरेशन मॉडल के अंदर अब यहाँ पर गाड़ी के एक्स्टीरियर के अंदर भी काफी चेंजिस की गई हैं इसके लावा सेफटी फीचर्स भी एड़ किये गए हैं और कुछ और फीचर्स भी एड़ किये गए हैं गाड़ी के अंदर 2019 मॉडल में तो अगर आप भी होंडा सेविक खरीदना चाते ह तो अभी रुख जाएए क्योंके 2019 के अंदर इन चेंजिस के साथ ये टेंजरेशन मॉडल री लाउंच होने वाला है तो चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं गाड़ी के एक्स्टीरियर की होंडा का यहाँ पर यह कहना है कि इस मरतबा कॉस्मेटिक चेंजिस यानी चेंजिस की बात करें जो सेंटर ग्रिल है वो लार्ज क्रोम एक्सेंट की तरह होती थी जो के अब रिप्लेस कर दी गई है बिल्कुल ब्लैक के साथ इसके इलावा फ्रेंट एर इंटेक्स जो हैं उनको भी कंप्लीटली चेंज किया गया है पहले यह दो या तीन यूनेट अब इनको मर्ज करके एक सिंगल यूनेट में कर दिया गया है तो फ्रेंट इंटेक्स के इंदर भी कंप्लीटली चेंज इसके इलावा एक कंप्लीटली न्यू फ्रेंट स्प्लेटर भी गाड़ी के अंदर लगाया गया है जो कि पिछले मॉडल इसके अदर आपको नजर बार श्रेंट मॉडल जो है फॉयस मारकट के लिए लाँच की गई है पाकीसान के अंधर हमें भी बेस मॉडल लेगने को मिलेगा यहां पर होंड़ा का यह भी कहना है कि हॉंडा के जितने भी सैंसिंग सेफ्टी टेक्नालोजी है वो अपने तमाम गाड़ियों के अंदर औ की जाएगी बाइदा 2022 अब बात कर लेते हैं कुछ फीचर्स की जो के 2019 मॉडल के अंदर होंडा ने अपग्रेड किये हैं यहां पर सबसे पहले जो आ जाता है वो कोलेजन मेटिगेशन ब्रेकिंग है इसके लावा फोरवर्ड कोलेजन वार्निंग भी दी गई है रोड डेपा अब यहां पर अगर इसको कंपेर करें ग्रेंडे के साथ तो ग्रेंडे के अंदर एपल कलार पे नहीं है लेकिन दोजारों में सिविक के अंदर एपल कार प्ले भी दिया गया है इसके इलावा एंडुएड और और वॉल्यूम वील का बटन भी इस बार इंट्रिड्यूस क किया गया है मतलब दोजारों में सिविक में आपको वॉल्यूम वील का बटन मी देखने को मिलेगा जो कि हमें बहुत हाई एंड गाडियों में देखने को मिलता है होंडा ने अभी तक गाड़ी की प्राइस को यहां पर फाइनलाइज नहीं किया लेकिन एक्सपर्स के प्राइन मौडल को सेल आउट करके इन न्यू मौडल को लेरे के लिए आएंगे लेकिन यहां पर कुछ एक्सपर्स और एक लॉबी का यह भी खयाल है कि 2019 के अंदर यह गाड़ी जो है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर तो अल्रड़ी लाउंच होगी लेकिन कुछ 2020 में अपने रिलीज होने वाले मौडल को जो के कम्प्लीटली न्यू मौडल होगा न्यू री डिजाइन होगा कुछ एक्सपर्स का यह भी कहना है कि 2019 के अंदर इन चेंजिस के साथ 10 जनरेशन से वेक मौडल लाउंच नहीं होगी जबकि 2020 के अंदर 11 जनरेशन में एक करेगा तो दोस्तों अमीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी इनफॉरमेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को अठाकर शेयर कर दो अपने फेस्बुक के ऊपर ताकि आपके दोस्तों और होंडा लवर्स को इन बातों के बारे में पता चले और आपने नेक्स आपस्टों वीडियो गंदर तब तकी ले आल आफस्टों और आपस्टों पाली गंदर तब तक के ले आला आफस्टों और छी आपके लिडियो वाचिए